आपके डाइजेशन को इंप्रूफ करने में बलकि आपके मेटबॉलिजम को भी बूस्ट करने में इंप्रूफ करेंगे अगर आपके बॉड़ी के अंदर वाइट में इंप्रूट कर सकते हैं बिकज यह नाचुरल मल्टी वाइटमिन का काम करेंगे इंप्रूफ इनका नूट्रिशनल प्रोफाइल भी बहुत ही अमेजिंग है तो चलिए शुरुवात करते हैं सबसे पहले मौर्निंग डीटॉक्स जूस से तो इसे बनाना बहुत ही आसान है सिंप्ली आपको जो गाचर है उन्हें पील करना है चॉप कर लेना है और रफरी चॉप कर लेना है पेर को अब हम चॉप कैरेट्स को पेर को और डेट्स को ब्लेंडर में आड कर देंगे थोड़े से पानी के साथ जादा पानी शुरु में आड ना करें अदरवाइस चंक रह जाएंगी अब बच्चा हुआ पानी इसमें हम डालेंगे cinnamon powder, pink salt, ताकि सारी चीज़े अच्छी तरह कंबाइन हो जाएं और हमें एक smooth texture जाहिए हमें इस juice को strain करने की ज़रत नहीं है otherwise fiber loss हो जाएगा और काफी nutrients और भी loss हो जाएंगे You must consume this fresh इसे store करकर मत रखना Fresh, immediately आप इसे consume करें morning में digestive health के लिए बहुत अच्छा है, nutrition के absorption के लिए बहुत अच्छा है हमारी अगली recipe है Moringa juice की Moringa एक powerhouse होता है of nutrients चाहे वो आयन हो, calcium हो इससे अपनी diet केंद अगर आप शामिल करेंगे तो आपकी energy boost होगी vitamins and minerals में high होता है ये साथ ही females के लिए ये एक amazing drink है तो बनाना बहुत ही असान है इन सारी चीजों को आपको पहले थोड़े पानी के साथ एक अच्छे blender में आड़ करना है और high speed पे blend करना है और उसके बाद जो बचा हुआ पानी है वो आड़ करके आप इसे blend कर दीचे बनने के बाद अगर जरूरत है तो आप इसके अंदर हली आड़ कर सकते हैं आप इसे empty stomach लेंगे morning में तो बहुत अच्छा रहेगा और इसके 30-40 मिनिट के बाद आपको कुछ नहीं खाना है अगला है हमारा ultimate green detox juice इसमें भी हाँ मोरिंगा का इस्तेमाल करेंगे लेकिन और भी ingredients इसमें आड़ किये हुए हैं सो बनाना बहुत ही असान है सबसे पहले मैं जो फ्रेश मोरिंगा के लीव लेकर आए हूं उसे इसे अलग कर दूंगी और मैंने इसे अच्छी तरहें वाश भी कर लिया है now I just have to combine all the ingredients in a blender और इन्हें ब्लेंट करना है until everything is well combined और smooth इसका texture ना हो जाए now transfer this smoothie to a jar or a glass and consume immediately इसे store नहीं करना है इसे आपको immediately consume करना है so drink this on a detox day अगला है हमारा ABC morning juice और यह बहुत ही एक popular juice है यह जो recipe है यह काफी popular हुई थी और आप इसे try करेंगे not only this juice is healthy but it is just delicious तो इसे बनाना बहुत ही आसान है जड़ पर बनकर तयार हो जाता है there is no cooking that is required तो इस juice को बनाने के लिए blender में मैंने सबसे नीची थोड़ा पानी आड़ किया है उसके बाद बाकी सारे ingredients को मैंने आड़ कर दिया है beetroot, carrot, apple, ginger, salt, lemon, cinnamon और सबसे एंड में honey इसके बाद जो बाकी बचा हुआ पानी है वो मैं उपर आड़ कर दूँगी और अब मैं इसे ब्लेंड करूँगी अंटिल इस स्मूध तो हाई स्पीड पर मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है और ब्लेंडिंग में मुझे लगा है वान मिनिट के आसपास तो इस जूस को मौनिंग में अपनी डाइट केंदर इंक्लूड कीजिए इस रेजिपी सर्फ वन परसन अगला है आश गौर्ड जूस और बहुत सारे इंडिया के ऐसे फिटनेस गुरू हैं जो इसे रेकमेंड करते हैं बिक्रिज ओफिट्स हेल्थ प्रॉपरटीज सबसे पहले मैंने आश गौर्ड को कट कर लिया है आधे में अब मैं इसका छिलका उतारूँगी और इसके सीट्स भी रिमूव कर दूँगी तो सीट्स को कैफोले आप रिमूव कर दीजिए अब नाओ आम कटिंग इस पेठा इंटू स्मॉल स्लाइस चोटे चोटे चुंक में मैं इसे कट कर लूँगी तो हम ग्राजूली पानी एड करेंगे शुरू में ही जाधा पानी के साथ ब्लेंड करेंगे तो इसमें चंक्स रहने की अलम्स रहने के चांसेस हैं इसकी प्यूरी हम तयार करेंगे तो ये प्यूरी बन गई है मैंने इसमें बाकी पानी आड कर दिया है और मेरा ये जूस जो है बन गिया है मैं इसे एक मोटी चलनी से छान लूँगी तो देखिए कोई रेसिट्यू नहीं बचेगा मैंने इसे अच्छी तरह चान लिया है और छलनी में लगबक कुछ नहीं बचा है कई लोग इसे मस्लिन क्लॉथ में या कॉटन क्लॉथ में भी निकाल कर चानते हैं तो ये जो जूस है वो आप आज इस कंजूम कर सकते हैं य लेकिन फिर भी टेस्ट के लिए अगर आप इसमें कुछ आड करना चाहें तो मैंने यहाँ पर नीमू का रस लिया है पिंक सॉल्ट लिया है और मिंट पाउडर लिया है तो ये टेस्ट के लिए है आप चाहें तो ऐसे असे अजूम कर सकते हैं यो की तासीर ठंडी होती है जिन लोगों की बॉड़ी का नेचर कोल होता है, यानि कफा नेचर की जो लोग होते हैं, और वो लोग होते हैं, जो बहुत जादा अबीज होते हैं, I am not talking about small weight gain, लेकिन जो अबीज लोग हैं, वो इसके अंदर black pepper powder, थोड़ा सा और honey आड़ करेंगे, तो उनके लिए ये अच् नहीं रहती है, तो मैंने बाकी ingredients जो है, वो एड़ कर दिये हैं, juice में, इसे मैंने ट्रांसफर कर लिया है, ग्लास में, आप इसे fresh consume करें, do not try to store this juice, इसे आप consume कर सकते हैं, early morning, आप empty stomach भी ले सकते हैं, as a mid morning या mid meal भी ले सकते हैं, लेकिन इसको night के वक्त, यानि सूरज ढ़ने के बाद इसे आप consume ना करें, और winters में भी आप इसे avoid करें, क्योंकि ये काफी cool होता है, last but not the least, हमारा multi vitamin juice, और इसका नाम मैंने ये इसल vitamins, not only just vitamins, ये minerals में भी आनि पूरे micronutrients का जो इसका profile है, वो बहुत ही amazing है, इस juice को बनाना बहुत ही आसान है, simply हमें अपने मौसंबी का pulp, गाजर और अनार के दाने, blender में add करने हैं, आप इसे blend करने के लिए plain water का इस्तमाल कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास coconut water available है, तो उ इसका nutritional profile और improve हो जाएगा, और बढ़ जाएगा, साथे pink salt और cumin powder मैंने add कर दी है, इसे हम blend करेंगे, और फिर glass में हम इसे serve कर लेंगे, और soak की हुए अपने chia seeds bottom में add कर देंगे, इसे अच्छी तरह stir कीजिए, and enjoy this healthy multi-vitamin juice, उपर से आप इसे garnish कर सकते हैं, थोड़े से और प्रमोगरेनेट seeds के साथ, so thanks for watching, I hope आपको ये healthy nutritious juices के recipe पसंद आई होगी, अगर आप इन्हे try करते हैं तो अपना feedback और recipe की pictures में इसाथ Instagram पे share करना ना भूले, आप comment section में भी मुझे अपना feedback बता सकते हैं, आज के लिए इतना ही, thanks for watching, stay healthy, stay fit, stay active, and stay safe, I'll be back very soon, until next time, you take care, bye-bye.